हे अब्रिबड़ी दिस इस बजेशियर और आप देख रहे हैं C.A.B.A. Infoventry क्या आपने अपना हम लिंकन के बारे में सुना है यदि हाँ तो कमेंट करके बताइए जी हाँ आपने सही पहचाना वो United States of America के 16th President थे आज मैं आप से उनकी Remarkable Success Story की डिसकस करने जा रहा हूँ अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे की आगे आने वाले सभी important वीडियो के अपडेट आपको timely मिलते रहें अपना हम लिंकन एक American Lawyer and Statesman थे who became the 16th President of the United States of America in 1861 until his assassination in 1865 इतनी उचाई तक पहुँचना आसानी से नहीं हुआ उन्होंने जीवन में बहुत संघर्षों और कथिनाईयों का सामना किया लेकिन तमाम setbacks and followers के बाबजूर वे बहुत मेहनती और persistent individual थे उन्होंने जीवन में कभी हार नहीं मानी His journey to becoming the president has a series of followers उनकी इस सफलता की कहानी वास्तम में एक प्रेणा है और निरंतर प्रेयासों का प्रतीक है अब मैं आपको बताऊंगा Abraham Lincoln के early struggles के बारे में Abraham Lincoln was born in 1809 He is famously known for being the 16th president of the United States of America He was a champion of equal rights and he blazed a trail towards the freedom of slaves in America Abraham Lincoln का जान 1809 में हुआ था उन्हें United States of America के 16th president के रूप में जाना जाता है वो समान अधिकारों के हिमायती थे और उन्होंने अमेरिका में दासों की सुतनतिता की दिशा में एक पत प्रज्जोलित किया ये बड़ी उपलब्दी उन्हें रातो रात नहीं मिली देश में सरवोच पत्पात करने से पहले वो अपनी पूरी यात्रा में कई बार असफल रहे उनकी लगातार बेफलताओं की सूची में 1831 में व्यापार में असफल होना Failing in business 1836 में एक नर्वस बेक्डाउं से पीडिक्त होना Suffering a nervous background 1856 में राश्पती पत के लिए पराजित होना Defeated in his run for the presidential post Abraham Lincoln was no stranger to rejection and failures Rather than taking these signs as a motivation for surrender He refused to stop trying his best His quote that my great concern is not whether you have failed But whether you are content with your failure उनके अनुसार मेरी बड़ी चिंता ये नहीं है कि आप असफल हुए हैं या नहीं बलकि ये है कि क्या आप अपनी बिफलता से संतुष्ट हैं जब Abraham Lincoln 23 years के थे तब उनकी नौकरी चली गई उसी समय He also lost for state legislature इसके बार उन्हें एक और बड़ा जटका लगा जब स्रिफ तीन साल बार 26 साल की उमर में इसके तीन साल बार लेकिन इन सबी बैक टू बैक बेफलताओं या फैल वर्ट के बावजूद वो आसानी से हार मानने को तैयार नहीं हुए थे उन्होंने और भी अधिक मेनत करने की ठान ली और लगातार काम करते रहे हलाकी वो फिर फैल हो गए अठाना सो अर्तालिस में थर्टीनाइज की आयू में लिंकान अंसो फैल टू बिकाम कमिशनर अफ़ जनरल लेंड अफ़ेस इन डीसी इसके दस साल बार फैल बार लेकिनाइज की एज में फैल वर अकार्ट टू हम इन इस क्वेस्ट तो बिकाम ए उस सेनेटर बेशप दो अल बपरसनल बिसनेश अंड पॉलिटिकल फैल वर्ट सभी व्यक्तिगत व्यवसाइग और राजनीतिक भी फलताओं के बाबजूत लिंकान ने हार ने ही मानी बाट ही कैप इंसल्फ मॉंटिवेटिग अठाना सु चैलेश में लिंकान यूस हाउसाओ रप्रेसेंटेटिव के लिए चुने गए वेर ही रफ्ते अबिल तो अबोलिश स्लावरी अठाना सु एक्सट में 52 यह की एज में ही बेकेम प्रेसिदेंट अफ अठाना किया वू नुमेरियस हैं लेकिन वो लगातार बने रहे और उन्होंने अपने आत्म विश्वास को कभी भी प्रभावित नहीं होने दिया वो प्रते का सफलता के बाद कड़ी मेनत करते रहे और कभी हाल मानने वाला रवया उन्की सफलता की कहानी के लिए उनकी सबसे बड़ी संपत्ती रहा हमें अब्राहम लिंकन के जीवन से important life lessons मिलते हैं अब्राहम लिंकन का जीवन साबित करता है कि आपको जितनी rejections मिलती है is that not a defining factor सफलता अभी भी आपकी पहुँच में है जब आप मेहनती और द्रण होते हैं तो you are sure to make it to your dream failures and setbacks are a part of life what matters in life is your ability to overcome these with utmost confidence जब आप अपने लक्ष तक पहुँचने के लिए ठान लेते हैं तो सफलता कभी दूर नहीं होती आपके प्रयास और कड़ी मेहनत एक दिन निश्चित रूप से रंग लाएंगे आप सफलता के बाद कभी भी आशा ना खोएं कड़ी मेहनत करते रहें और अपनी सफलता की कहानी का मार्क प्रशस्त करें कमेंट करके बताईए कि क्या अब बहम लिंकन की ये इंस्पिरेशनल स्टोरी आपको पसंद आई तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में बताए गई जानकारी आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो लाइक कर सिगनल जरूर दीजिएगा अगर आपको लगता है कि ये इंफोर्मेशन किसी और के कामा सकती है तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए इसी तरह के वेरियस कॉंपलेक्स टॉपिक्स मैं सिंप्लिफाई करता हूँ अपने यूटूब चैनल C.A.B.A. Infoventory पर तो अगर आपने अभी तक इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो के अपडेट्स आपको टाइमली मिलते रहें और आप और हम मिल सकें एक और इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और नह वीडियो में तब तक के लिए अपनी हेल्थ का और अपनी वेल्थ का अच्छे से ख्याल रखिए बाबाए झाले से ख्याल रे इंट्सटिंगर्व्ट्स आपको टॉपिक के।